सातनाम वाहिग्रू साहिवजी तना स्री महला पंजवा जिसका तान मान तान सब तिसका सोई सुगड सुजानी तिनही सुणया दुख सुख मेरा तौबिद निकी खटानी जी की एक ही पहमानी अवर जतन कर रहे बौ तेरे तिन तिल नहीं कीमत जानी रहाओ अम्रत नाम निर्मोल कही रा गुर्दीनो मंतानी डिगे नांडुले दृड कर रहे यो पूर्ण होए दृपतानी हुए जो बीच हम तुम कश होते तिन की बात बिलानी अलंकार मिल थैली ओ ये ताते कनक वकानी प्रगटयो जोत सहज सुख सोबा बाजे अनहत बानी कौनानक नेचल कर बात देओ गुर्की ओ बंदानी प्रगटयो जोत सहज सुख सोबा बाजे अनहत बानी कौनानक नेचल कर बात देओ गुर्की ओ बंदानी वाहिगर जी का खालसा वाहिगर जी की फते एहन आजदे पवित्र हुकमना में जो सुरी दरवार साहिव अमर सर्तो आहन साहिव स्री गुरू अरजन देव जी पंजमे पाश्या जी देतना स्री राग बिच उचार्न कीते हो हैं गुरू साहब जी फरमान कर रहने हे पाई जिन्दी अरदास एक परमातमा दे कोड़ ही मनने जान दी है परमातमा दे आसरे तो बिना लोग हुर्बते रेजतन करके ठाक जान दे हन उनना जतना दा मुल एक तिल जिनना पी नहीं समझा जान दा ठैरा ओ हे पाई जिस प्रभू दा दिटा होया ए स्रीर ते मान है e सारा तान पदार्थ पी उसे दा दिटा होया ओही सुचज्या है ते सियाना है असा जीवान दा दुख, सुख, सदा उस परमात्मा नेही सुनिया है ज़द हो साधी अर्दास अर जो ही सुन दायों तो साधी हाल ते चंगी बन जान दी है परमात्मा दा नाम आतमक जीवन देन बाला है नाम एक ऐसा हीरा है ज़ना किसे मुलतों नहीं मिल सकता गुरू ने ए नाम मंतर जिस मनुखनों दे दिता ओहो मनुख विकारां विच डिगदा नहीं डोलदा नहीं ओहो मनुख पके इरादे वाड़ा बन जानदा है ओहो मकमल तारते माया वल्लों संतों की रेंदा है हे पाई जिस मनुखनों गुरू पासों नाम हीरा मिल जानदा है उसते अंदरों उनना मेर तेर वाड़े सारे बितकरेंदी गल मुख जानदी है जो जगत विच बड़े प्रबलहन उस मनुखनों हर पासे प्रमातमा ही यों देशता है जिमें अनेकां गैने मिलके गाले जाके रेंदी वन जानदी है ते उसते लीतों उसोना ही अकवांदी है हे पाई जिस मनुख दे अंदर गुरू दी किर्पा नाळ परमातमा दी जोता प्रकाश हो जन्द है उसते अंदर आत्मक अडोलता दे अनांद पैदा हो जन्दे हन उसनों हर तां सोबा मिल दी है उस दे हर दे विच सिफ सलादी बानी दे मानों एक रासवाजे वाईदे रेंदे हन हे नानक आख गुरू ने जिस मनुख वास्ते ए परवंद कर दिता ओह मनुख सदा लई प्रभू चर्णा विच टिकाना प्रापत का लेंदा है वाहिगुर्जी का खालस वाहिगुर्जी की फते इस तोड़ेज होकम नमफरां स्री द्रवार साहिव अमरसर अटर्ब वार फिफ्थ गुरू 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 अर्जन देवजी अंडर्ना स्री फिफ्थ महरू Guru Safa Ji saying that body, mind, wealth and everything belong to him. He alone is all-wise and all-knowing. He listens to my pains and players and then my condition improves. My soul is satisfied with the one Lord alone. People make all sorts of other efforts, but they have no value at all. Pause. The ambrosial naam, the name of the Lord, is a priceless jewel. The Guru has given me this advice. It cannot be lost and it cannot be shaken off. It remains steady and I am perfectly satisfied with it. Those things which tore me away from you, Lord, are now gone. When golden ornaments are melted down into a lump, they are still said to be gold. The divine light has illuminated me and I am filled with celestial peace and glory. The unstruck melody of the Lord's Bani resounds within me. Says Nanath, I have built my eternal home. The Guru has constructed it for me. Vahigurji Ka Khalsa Vahigurji Ka Khalsa Vahigurji Ki Fateh Vahigurji Ka Khalsa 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 Vahigurji Ka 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 V